मौत का हाई टेंशन। बिलासपुर में आठ गाँव में हाई टेंशन तारों की ऐसी टेंशन है कि लोग रबर के जूते पहनने के लिए मजबूर हैं। लाख जतन करने के बाद भी इन लोगों को करंट के झटके लगते हैं। इधर इस मामले में छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट ने जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए केंद्र सरकार से तीन हफ्ते में जवाब मांगा है। परेशान लोगों को अब अदालत से उम्मीद है।
यहाँ तारों का चक्रव्यूह है, यहाँ की हवा में करंट है, नंगे पैर चलने पर लगते हैं झटके, हाईटेंशन तार की भारी टेंशन। बिलासपुर के रतनपुर इलाके के आठ गाँवों के लोग दहशत में जीने के लिए मजबूर हैं। यहाँ हाई टेंशन तारों का ऐसा जाल बिछा है कि लोगों की जिंदगी बदल गई है। खेती करना मुश्किल तो हो ही गया, साथ ही जिंदगी जीने का तरीका भी बदल चुका है। और ये सब हुआ है हाई टेंशन तारों की वजह से। हाई टेंशन तारों से दौड़ते करंट की वजह से जमीन पर करंट फैल रहा है। इस वजह से लोगों ने रबर के जूते पहनने शुरू कर दिए हैं।
अभी यहाँ पर चलने पर इतना करंट आ रहा है सर, तो आप देख ही रहे हो, हम धान की बंडल नहीं उठा सकते यहाँ पर, धान की बंडल सिर में नहीं रख सकते, एक दूसरे से टच नहीं कर सकते। अगर एक दूसरे से टच करेंगे तो आपको ऐसे टच करूँगा तो करंट मारेगा।
करंट मारेगा निश्चित रूप से भय दहशत बना हुआ है।
वो नहीं।
जो भी है हमारी इस काम को पूरा करा दो, अपने ऊँचा करो या के खरीदो न। हमारा तो कुआ बड़ी सब गा चला है, बना कर देंगे बोले थे, वो बनाया नहीं। चला का हमारा तो दो लाख ढाई लाख रुपया का चूना लगा हमारा।
करंट के खतरे ने बच्चों को बुरी तरह से प्रभावित किया है। बच्चे स्कूल जाते हैं लेकिन डर के साए में। आर्थिक रूप से कमजोर बच्चे नंगे पैर स्कूल जाते हैं और कई बार करंट के झटके भी खा जाते हैं।
इस वक्त हम बिलासपुर से लगभग 20 किलोमीटर दूर अमतरा गाँव में मौजूद है और ये वो गाँव है जो हाई टेंशन वायर से प्रभावित है। देख सकते हैं कि ये शासकीय प्राथमिक शाला अमतरा है और यहाँ पर मासूम छोटे-छोटे जो बच्चे हैं वो यहाँ पर पढ़ाई करने आते हैं। लेकिन सबसे बड़ा बड़ी बात यह है कि कहीं ना कहीं इनके जान पर खतरा इसलिए बना हुआ है क्योंकि क-, जो हाई टेंशन वायर यहाँ से गुजरी है उससे लगातार जो है यहाँ पर क्षेत्र में बिजली जो है वो, अ, प्रभावित होती है, लोगों को करंट का झटका लगता है। ऐसे में इन मासूम बच्चों को भी करंट का झटका लगता है। हमारे साथ सीधे तौर पर स्कूल, अ, के प्रधान पाटिका हैं, उनसे, अ, जानेंगे। मैडम, किस तरह से यहाँ पर खतरा बना रहता है करंट का?
जी, यहाँ स्कूल के बगल में ये तार गया है, इसके कारण बहुत खतरा है और बारिश के समय खासकर जब गीला रहता है तो इन लोगों को करंट आता है, खिड़कियों में भी करंट आता है उसकी वजह से। और छोटे-छोटे बच्चे बहुत जान जोखिम में लेके लोग पढ़ाई करने आते हैं और रोज इनको ऐसा रह- अ, मतलब अब जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं कि वापस हम घर जा पाएँगे कि नहीं ऐसा। और बरसात में तो बहुत ज़्यादा परेशानी है सर।
ग्रामीण सही मुआवजा न मिलने की भी शिकायत कर रहे हैं। सवाल यह है कि हाईटेंशन तार हवा में है, फिर लोगों को करंट क्यों लग रहा है? एक्सपर्ट्स की माने तो करंट के लगने की वजह क्या है?
हाई वोल्टेज तारों के पास की हवा आयोनाइज्ड हो जाती है और इस वजह से करंट तार से हवा में जंप करता है। हवा बिजली का वाहक बन जाती है। इस प्रक्रिया को आर्किंग कहा जाता है और जब कोई इसके संपर्क में आता है तो करंट के झटके लगते हैं। जिम्मेदार भले ही ग्रामीणों की परेशानी पर आँख मूंदे हुए हैं, लेकिन इस मामले में छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट स्वतः संज्ञान लेते हुए सुनवाई भी कर रही है। कोर्ट ने केंद्र सरकार से तीन हफ़्ते में जवाब तलब किया है। इससे पहले हुई सुनवाई में कोर्ट ने साफ़ किया था कि केंद्र सरकार किसी कंपनी को लाइसेंस जारी कर अपनी ज़िम्मेदारी से पल्ला नहीं झाड़ सकती। कोर्ट के सख्त रुख से इंसाफ की उम्मीद ज़रूर जागी है। माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में आठ गाँवों की करंट की समस्या का कोई न कोई समाधान ज़रूर निकलेगा। उमेश मौर्य, News18 बिलासपुर।
और सीधे आपको बिलासपुर लिए चलेंगे, सहयोगी उमेश मौर्य हमारे साथ जुड़ रहे हैं। उमेश के पास आपको लिए चलेंगे और ज्यादा जानकारी के साथ। आ, उमेश, ये ठीक है कि अब मामला सामने आया, हाई कोर्ट ने सुओ मोटो भी इस मामले में ले लिया। हैरानी की बात यह है कि आठ गाँव की गंभीर समस्या को किसी ने सुनने, समझने और सुलझाने लायक नहीं समझा। उमेश,
ललित जी देखिए, ये जो मामला है ये 2009-10 का मामला है और लगातार जो किसान हैं वो इसका विरोध करते रहे हैं। जब इनके खेतों में इनके गाँव से गुजरने वाली जो हाई टेंशन वायर थी उसको लेकर कई बार कई मरतबे जिला प्रशासन से भी विरोध किया, बावजूद उसके जिला प्रशासन ध्यान नहीं दिया। लेकिन अब चूँकि लगातार जो शिकायतें हैं वो लगातार बढ़ते जा रही हैं, लोग जो है करंट के झटके खा रहे हैं, स्कूली बच्चों को स्कूल जाने में दिक्कतें दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। टीचरों से जब हमारी बात हुई तो उनका कहना था कि बारिश के दिनों में दीवार पे करंट के झटके जो बच्चे हैं वो महसूस करते हैं। हमारे साथ सीधे तौर पर उन प्रभावित गाँव के किसान मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि किस तरह की समस्या का उनको सामना करना पड़ता है और क्या कुछ इसके लिए आपने शिकायत की और क्या लग रहा है कि आपको उसका परिणाम मिलेगा।
निश्चित रूप से ये जो क्षेत्र की समस्या नहीं है, लोग बोलते हैं कि क्या कि सोलह गाँव की समस्या है, सोलह देश की समस्या है, सोलह प्रदेश की, यह समस्या नहीं है। और वास्तविक समस्या है कि जो हाई टेंशन वायर अमतरा गाँव से गुजरा है और तीन तीन वे में के लोग लाइन से गुजरा है, वहाँ बच्चे निकल रहे हैं, बच्चियाँ निकल रहे हैं, शिक्षक निकल रहे हैं, किसान निकल रहा है, क्षेत्र के लोग यहाँ तक कि मतलब कि लछनपुर गांव हो, आगे गुदैया गांव है, अंतरा है ही, और चूंकि कछार के भी कुछ लोग अंतरा में कई मतलब उनकी खेती किसानी
प्रभावित हो गए है। किस तरीके कित, कितना एकड़ प्रभावित हुआ है आप लोगों का?
पूर्ण रूप से प्रभावित हुई है।
वहाँ तो हम लोग सर 2008 से लड़ रहे हैं। जब 2008 में जो हाई वोल्टेज टावर जो अभी जो भरारी में लगा है अभी, वो वाले जो क्रॉस हुआ है दो ठो, हम उसी दिन से लड़ रहे हैं। उसमें भी हमको आम का भी मुआवजा नहीं मिला। तीन सौ रुपये प्रति झाड़ के हिसाब से दिए, जबकि अब परेशानी ये है कि अभी 2013-14 में और जो नीचे से जो जबलपुर ट्रांसमिशन जो लगा हुआ है, उसमें इतना परेशानी है कि आपको खुद महसूस होगा कि चलने में कितना करंट आ रहा है।
परेशानी क्या हो रही है अभी?
वहाँ नाप भी कर चुके हैं अधिकारी लोग, पंद्रह परसेंट बीस परसेंट करंट आ रहा है, ग्यारह मीटर में तार है आज के डेट में, और गर्मी में तो और कम होता है वो तो और लूज आएगा वो, तो उसमें तो हमको खेती करने में बहुत प्रॉब्लम जा रहा है। अगर कोई किसान अगर करके देख ले कि वहाँ चना उगा के बता दे, कि सब्जी उगा के बता दे, कि गेहूँ उगा के बता दे, हैं, वहाँ तो हो भी नहीं करता, इतना करंट आ रहा है वहाँ पर।
जी जी बताइए किस तरीके की परेशानी सामना करना पड़ रहा है आपको?
वहाँ खेत में चलने में करेंट मारता है, छत्ता लेके चलने में करेंट मारता है, ज़मीन बंजर हो गया है और बहुत ज़्यादा दिक्कत है वहाँ किसानों को आने जाने में और बनिहार भूतिहार को आने जाने में, धान लगाने में दिक्कत है, खेत में सिंचाई करने में दिक्कत है।
जी, आप ये बताइए कि ये जो समस्या बनी हुई है इसको लेकर क्या आप लोगों ने शिकायत की प्रशासन से?
आ, शिकायत तो बहुत बार हो चुका है, उसके बाद भी प्रशासन ध्यान नहीं दे रहा है। चलने में ऐसे खुला पैर चलने में, वहाँ अगर जूता पहन के जाओगे तब चल पाओगे, नहीं तो खुला पैर जाने से बहुत ज़ोरदार करंट आ रहा है। एक दूसरे के संपर्क जब हो रहा है तो उसमें बहुत ज़्यादा करंट आ रहे हैं। इस प्रकार से बहुत बार शिकायत कर चुका गया है, बाकी उसके द्वारा कुछ अभी तक निराकरण नहीं किया गया।
अब चूँकि हाईकोर्ट ने भी संज्ञान लिया है तो लग रहा है उम्मीद है कि आप लोगों को न्याय मिलेगी।
उम्मीद तो दिख रहा है, लेकिन जो संबंधित अधिकारी हैं उनके ऊपर भरोसा नहीं, कोर्ट पर भरोसा है, लेकिन जो संबंधित अधिकारी कभी भी कह मतलब कि किसानों के या ग्रामीण हित की जरा सा भी उनकी न सोच है और न निर्णय होगा। हाई कोर्ट निश्चित है संज्ञान लिया है, पूरा विश्वास है हाई कोर्ट पर कि जो किसानों का, क्षेत्र के लोगों की जो समस्या है निश्चित है कि दूर होगी। लेकिन अभी बार बार वही प्रश्न चिन्ह उठता है कि क्या समस्या हल हो पाएगी कि नहीं। लोग लोग आश्वासन देते हैं हमेशा, दिशा निर्देश बराबर, एक बार नहीं हजार बार बोल रहा हूँ, कोर्ट का निर्देश आ रहा है, इसके बाद भी उनके आदेश की अवहेलना हो रही।
जी बिल्कुल। आप ये बताइए कि बच्चे छोटे-छोटे स्कूल जाते हैं, बड़ा गांव है, वहां पर आठ गांव प्रभावित हो रहे हैं, तो कि-, किस तरीके से आप लोगों का दिन फिर कटता है जब आप आधे टाइम तो आप लोग करंट के झटके ही खा रहे होंगे?
करंट के झटके खा रहे हैं सर। अगर कहीं बच्चे जा रहे हैं स्कूल तो भी डर है। हमारे घर के सामने भाई करंट आ रहा है ऊपर, बिना दस्ताना की कहीं पर आप लाइन में नहीं जोड़ सकते। पूरा सब स्टेशन सेंद्री से बर कर, बंद करने के बावजूद अगर एक कनेक्शन जोड़ना है तो अब पूरा इतना समस्या में घिरे सर, अब क्या बतलाएं, अब इतना दुखी हैं कि अब कुछ कह नहीं सकते हम लोग। अब उम्मीद है कि हाई कोर्ट जब संज्ञान लिया है, मगर उम्मीद तो हाई कोर्ट से है, मगर कर्मचारियों से उनके जो टावर वाले हैं उनसे अपने को उम्मीद नहीं है सर। आश्वासन खाली दे के और चले।
ललित जी देखिए, चूंकि न्यायपालिका पर इनको उम्मीद है, लेकिन जो कर्मचारी अधिकारी वहां पर जो मौके पर पहुंचते हैं और लगातार ये दावा करते हैं कि वहां की तमाम जो व्यवस्थाएं हैं, जो झटके करंट के।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत धन्यवाद उमेश आपका इस तमाम जानकारी के लिए। सहयोगी उमेश विस्तार से जानकारी दे रहे थे, लोगों से भी उन्होंने बात की किस तरह।